गाना एक्चुली हमारा रिलीज हो चुक है 15th February को हॉलिवूड वाले नकरे पहले तो मैं सीधा गाने की बात कर रहा हूँ, थैंक्यू सो मुच फो कमिंग आप सब लोग आए उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सब का और गाना हॉलिवूड वाले नकरे बहुत ही प्यार मिल रहा है गाने को फीचरिंग सनी लिओनी, तो मेरा डेब्यू गाना है और सनी है गाने में जो कि हमारे लिए मैं बोलूँगा कि मेरा बहुत ही भग्य में को लगता है बहुत अच्छा है हिंदी में अगर मैं शुद्ध हिंदी में बोलू तो तो it's my good fortune कि सनी है उसमें और यह हमारे producer ही तेंदर कपपारा जो कि मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं जिन्हों ने में को लांच किया as a singer और thank you so much जो कि मैं इनको करकर थक गया हूं अभी thanks बोल बोल के और बहुत ही अच्छा response मिल रहा है लोगों से बहुत प्यार मिल रहा है और इसलिए हमने that is the reason हमने सोचा कि we are keep on let's let's not you know stop here let's let's keep on promoting the song क्योंकि लोग इतना प्यार दे रहे हैं तो हम release के बाद भी गाने को प्रमोट कर रहे हैं और हमें यह है कि घर गर तक गाना पहुंचे लोग इतनी इसकी youthful spirit है गाना ग्रीस में शूट हुआ है और yes बाकी आप और पूछ रो और जो भी आपका पोशन है sir आपको sir आप आट साथ जोड़े होगे और Sunny ते के साथ कैसे तो तक तो गाने को बोडूस कर दिया है हम लोग ने छोटे स्केल से स्टार्ट किया था गाने के लिए और मुजिक रेडी हुआ तो मैं Sunny और Daniel को बताने किया कि हम मेंगिंगा music video and all फिर मैंने बोला कि if Sunny होती थी तो best होता तो Daniel ने बोला कि of course हम लोग तुमार ले हमेचा रेडी है हम बोल दे खाली तो मैंने बोला अफकोस अच्छा हो जाएगा Sunny आजाएगी तो उसने हम बोल दिया और फटाफट सबके विजा लगाया हम लोग रिस गया शूट करने के लिए हम लोग ने रिलीस किया सो लोगों को बहुत अच्छा लगा और Zee Music ने विडियो रिलीस किया है तो वेरी नाइस है अच्छा लगा और फिर बाद में मैं बोला भाई को कुछ इसको और प्रमोट करना चाहिए हर जगा पर प्रमोट करना चाहिए जैसे YouTube होता है YouTube के ओपर जो लोकल चैनल होते तो जगा पर आज प्रमोट कर रहे है और मुझे अच्छा लगा और गाना सुनके भी बहुत अच्छा लगा और भाई भी इतने दूर से आता अच्छी जो टाइटल है वो गाना बनने के बाद डिसाइड हुआ और टाइटल भी बना में को लगता है कि हर गाना जब भी बनता है कोई उसकी एक अपनी उसकी किस्मत होती है तो यह गाना I think it belongs to Sunny Leone सो उनके उपर यह गाना इतना apt था कि हाला कि Sunny को बाद में गाने का पता चला बट गाना जब हमने सुना एंड हमने विजुलाइज किया concept डिसाइड हुआ कि यह गाना यहां पर शूट होगा Sunny के उपर ऐसे इसको हम concept को बनाएंगे तो हमें लगा कि यार यह तो मतलब actually Sunny के यह है क्योंकि Hollywood वाले नकरे all the way from the US वो US से यहां आये हुए हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं यहां पर तो यह गाना हमें वहां से हमने लगा कि यह गाने का नाम यह होना चाहिए Hollywood वाले नकरे क्योंकि actually इसका कहिना की chorus भी है यह repeat हो रहा है गाने में बार बार तो ऐस इसे ही सबने यह actually team में को लगता है teamwork है तो team जब बैठती है तो बहुत सारे creative ideas आते हैं दिमाग में तो सब team ने मिलके decide कि यह नाम Hollywood वाले नकरे ही होगा और जब गान नाम डिसाइड हुआ तो उसके बाद वो नाम के हिसाब से वो sunny भी हमारे हमारी team का हिस्सा बन गए actually हम उ जली देखने मिलेगा और इस गाने का क्या review कैसा तो लोगों के तरफ से क्या review आज ही गाने का लेक पांच दिन के दर 4 million हो गया और people प्यार कर रहे गाने को अच्छा कर रहे और अच्छा कर रहे और लोगों को अच्छा लग रहा है और हमारे composer ने भी बहुत अच्छा music बन करें के यहां से यह करना तो सबसे इतने excited थी कि वह इ साने के बाद रहे ज्यादा किया करते है यह करते हैं यह इंपर यह पे जाकर शूट कर रहे तो और ज्यादा शूट करो यह करो greece रहे तो greece को अच्छी तासते दिखाओ तो sun 11 बहुत at wyb Oreo ृ नाज भी ऑब अग ए वाईव बड़ गया जो टेटल था है जो फिर इंडिया में अज नहीं था कि होली होलीव को पहली होलीव्ड भर्लॉपर अपर शूरए की तब अपरण चिक रहे आth लुकारे मतलग क्या है? बसक्राइ बुदाए खना है in style swag and all sunny can all the lot beauty shots तो से लिए फिर अन्यमिर को हुए फिरी इट्टीन्मेंट के लिए होता है और music ऐसी जीज है मैं को लगता है कि वो हर age group का बंदा सुनता है वो चाहे कोई भी हो बच्चा हो, बड़ा हो, बुड़ा हो कोई भी हो हर age group enjoy करता है और यह जो हम आप बोटे हो कि Hollywood वाले नकरे क्या है actually मैं को लगता है कि यह भी उसी industry का part है वो जो अदाएं है जो actually मैंने उनके साथ shoot किया है, बट मैं खुद गाने को इतना enjoy करता हूँ, उनकी मैं अदाकारी को देखते हुए, मैं खुद बहुत enjoy करता हूँ video जब भी देखता हूँ, तो मैं को भी है कि views भी बढ़ जाया है, मैं बार-बार YouTube पर देखता पर देखता हूँ, जब हम जा रहे थे shoot के लिए तो बहुत ही mixed feeling थी, कि excited में बहुत था और nervous भी था कि अभी सबकी expectations पूरी team की मेरे से बहुत जादा है, क्योंकि अभी Sunny लिए और नहीं है गाने में तो मेरे को अपना 100% नहीं 200% देना है मतलब हर साइट से, as a singer come actor और तो मैंने अपना मतलब मैंने यही सोचा था कि यार कि यह opportunity सबको मिलती नहीं है it all happened because of Hitender Kapopara HK films and मैं बार-बार वही इनका thanks करता रहता हूँ इनोंने मेरे पर विश्वास रखा, इनोंने मेरे potential पर विश्वास था कि यह कर सकता है और yeah that's all तो romance, romance Sunny के साथ तो romance मैं को लगता है कि जाहे उनके साथ कोई वीडियो में shoot कर रहा हो या नहीं कर रहा हो कोई उनको वीडियो जब उनको कोई screen पर देखता है ना तो उसको भी यह लगता है कि यार मैं मतलब मैं इनके साथ romance कर रहा हूँ उनका ऐसा उनका aura है on screen वो इतनी में को लगता है उनका इतना अच्छा combination है hotness का cuteness का सब कुछ है वो फुल package है so मैंको लगता है कि उनको जरूरी नहीं है कि आपको screen ही share करनी है romance करने के लिए आप उनको screen पर देखते वह भी romance कर सकते हो इसन पर किसे convince किया आपने क्या मर्या सभी मैं आपको कैसे convince किया आपने मैं तो डर रहा था Sunny को पूछने के मुझे शरम आ रहा था कि मैं कैसे पूछा आई नो पर मैंने डैनियल को बोले we are your family member उसमें के go and tell Sunny के you have to do this video मैंने बोला कि किनो जैसी ये video है तो Sunny ने बोला कि आपकोस तुझे बोलना चाहिए हम लोग करेंगे ते लिए support करेंगे एक नहीं 10 video करेंगे let's go and shoot and rock the song on set में कभी कोछी नख्रे दिखाई मनने आपको यापको on set on set on set she is very calm, she is very compassionate about everything and everyone बहुत ही कहते है ना जिनके दिल में प्यार होता है सबके लिए उनके दिल में हर चीज के लिए हर इनसान के लिए बहुत प्यार है और कोई नख्रे नहीं on screen चाहे गाने का नाम hollywood वाले नख्रे है screen पे उनके नख्रे दिख रहे हैं बट off screen उनका कोई भी नख्रा नहीं है उन्होंने एक बार भी किसी भी चीज के लिए कोई ऐसी demand नहीं किये कि producer को सोचना पड़े किया रहे यार यह ऐसे क्यूं बोल रही है यह ऐसा क्यूं हो रहा है मैंको लगता है कि इतना जादा सपोर्ट करे कोई आर्टिस्ट मैंने पहली बार मैंने बहुत कुछ सीखा उनसे on screen वहां पर मैंने off the camera मैंने बहुत जारी चीज़े देखी कि वह कैसे अपनी team के उनकी team उनकी family है तो उनसे मैंने बहुत कुछ सीखा हाला कि बिना बात के भी बहुत कुछ सीख लिया बहुत कुछ मैंने सीखा उनको मैंने observe कि वह कैसे अपनी life अपनी real life अपनी जीते हैं उसे मैंने बहुत कुछ सीखने को मिला and she is very down to earth पर बॉलीवूड से तो कुछ ऐसा नहीं है definitely बट आगे जो projects है वो lined up हो गया है so बहुत जल्दी अगला project भी हम announce करेंगे but right now हमारा focus यही है कि हम hollywood वाले नक्रे यह गाना across the globe हर जगा सबके घर में हमें हर age group का बंदा सुन पाए और अगला project भी बहुत जल्दी आ रहा है हमें इतना अच्छा feedback मिला है hollywood वाले नक्रे से so अभी यह है कि अभी double minute करनी है और अगले project को इससे भी अच्छा response मिले so we'll try our level best sir मेरे उसाथी स्वाल है कि उस राथ क्या बहुत सा अभी आपको एक गाना करना है उस राथ क्या बहुत नहीं sir उस दिन मैं I was the happiest you know I was you know literally मैं भगवान किया मैंने हाथ जोड़ी कि thank you so much कि इतनी अच्छी artist के साथ में को काम करने का मौका मिल रहा है और मैंने इनको बार-बार उस दिन बोला गिया thank you so much whatever is happening it is happening because of you only और इनकी वज़ा से ही सब कुछ है यह मेरे बहुत अच्छे दोस्त भी है पर एक दोस्ती अलग चीज होती है जब काम करते हो तो कोई आप पर विश्वास करे वह बहुत बड़ी बात होती है और यह सिर्फ मेरे लिए अच्छे नहीं है इनका character जो है अपनी life में in terms of work he is very professional he is very disciplined, very organized इनको पता है अपना काम कैसे करना है और पहला गाना था इनका as a producer भी और इन्होंने इतने अच्छे से निभाया उसको ऐसा लगा कि यार यह बंदा काफी देर से इंडस्ट्री में काम कर रहा है और मेरे को जैसे आपने कोशन था मैं कहीं और चला गया आपने कोशन पूछा कि मेरे में को कैसा लगा उस रात मैं बहुत खुश था में को लगता है कि gratitude is the attitude मैं gratitude ही feel किया उस दिन रात को कि यार में को यह मौका मिला है करोरो में से एक होगा कोई जिसको ऐसा मौका मिलता होगा और अल थांक्स तू Sunny Leone उन्होंने agree कि हाँ हम गाना करते हैं और एक Newcomer के साथ गाना करना बहुत बड़ी बात होती है इसके लिए उसको guts चाहिए कि हाँ मैं Newcomer के साथ काम करूगी उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया उन्होंने इतना सोचा कि मैं उस काविल हूँ कि मैं उनके साथ काम कर सकता हूँ